Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं पुरानी साड़ी और दुपट्टे का रीयूज़ आपके पास लेके आई हूँ, जो कि बहुत ही सुंदर सा तैयार होने वाला है। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें एंड शेयर करें। तो मैंने ये साड़ी लिया है, एक छोटा सा दुपट्टा लिया, तो उसको मैंने पहले ही कट करके रख लिया है, बट मैं साड़ी को आपको कट करके दिखाती हूँ। तो इसके साड़ी का जो बॉर्डर था लेस, मैंने उसका पहले ही यूज़ किया है। इसको मैंने निकाल के अच्छी तरह से वॉश करके मैंने उसका यूज़ किया। उसका मैंने पाउच बैग बनाया जो देखने में काफ़ी सुंदर लगता है। मैं उस वीडियो का लिंक इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप वहाँ पे जाके उसको देख सकते हैं। काफ़ी सुंदर पाउच बैग बन के रेडी हुआ है। तो इसको मैं साड़ी को फोर इंच पे मैं इसको टिक कर दी हूँ और उस पर थोड़ा सा बस कट लगाना है और लास्ट के किनारे तक इसको इस तरह से खींचते हुए इसको निकाल लेना है। अगर आप इसको सीजर से सोचेंगे कि हम लास्ट तक इसको सीजर से कट करें तो इसमें काफ़ी टाइम लगने वाला है। तो इसी तरह से बहुत ही ईजिली, बहुत ही अच्छी तरीके से ये निकल भी जाएगा इसमें से। तो बस इसी तरह से उसको कट करना है और इसको लास्ट तक इसी तरह से निकाल देखना, निकाल देना है। आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छी तरीके से निकल गया है। तो सेम इसी तरीके से हम पूरे स्ट्रिप को फोर फोर इंच पे करके निकाल लेंगे। अगर हम चाहें कि दो इंच पे निकाल तो काफ़ी पतला रहेगा, इसलिए हमको फोर इंच पे ही करके निकालना है। आपके पास किसी भी तरह की साड़ी हो, कोई भी हो, आप उसका यूज कर सकते हैं। आप चाहे तो इसको मल्टी कलर में भी बना सकते हैं। तो बस मैंने सभी स्ट्रिप को इस तरह से निकाल लिया है, ये ताकि एक दूसरे में उलझे ना। तो इनकी किनारियों को हाथों में इस तरह से फंसाना है और इसको इस तरह से राउंड शेप में एक गोला सा बना लेना है। अगर हम इसी तरह इसको खुला रखेंगे तो ये एक दूसरे में उलझ जाएंगे और हमें बनाने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होने वाली है। इसलिए हम इसी तरह से सभी स्ट्रिप को अच्छी तरह से एक एक करके इकट्ठा करके रख लेंगे।
सभी को इस तरह से बना लिया है। तो दोनों कपड़े मैंने ले लिए हैं। तो अभी फिर करना क्या है कि हम इसको तीन कपड़े इसका निकाल लेंगे। तो मैंने तीन निकाल लिए हैं गोले। अब इसको हम किस तरह से इसको एक दूसरे में इसको सिलना है उसको भी हम आपको बता देते हैं कैसे करना है। तो इस तरह से पहली स्ट्रिप हम इसको खोल लेंगे और दूसरी भी खोलने के बाद इसके ऊपर जस्ट इसी तरह से रख देंगे। इसी तरह से तीसरा लेयर भी हम इसका इसी में रख देंगे। तो बस करना क्या है, इसको इस तरह से बीच से पहले फोल्ड करना है। तो बस तीनों को इस तरह से बीच से फोल्ड करना है, ये दूसरे में मुड़ा ना रहे। इसको तीन से चार बार हम इसको फोल्ड करेंगे जब तक ये थोड़ा सा पतला ना हो जाए, ज़्यादा मोटा ना रहे। तो हमने इसको तीन या चार बार इस चार बार हमने इसको इस तरह से फोल्ड किया है।
देखिए लग नहीं रहा कि तीनों अलग अलग हैं, जैसे एक में ही हो। तो इस तरह से हम सुई धागे से अगर आपको मशीन से करना हो सिलाई इसमें, वो भी आप कर सकते हैं। तो हमने इसको सुई धागे से किया है। तो इस तरह से हम इसको सुई धागे से सिल लेंगे। इसको टाइटली अच्छी तरह से सुई धागे से सिलना है ताकि ये खुले नहीं। तो हम बहुत ही मजबूती से इसको तीन से चार पाँच बार हम इसको इस तरह से सुई धागे को डालते तो और धागा जो इसमें डालना है उसको डबल लेयर में डालना है, सिंगल में नहीं, नहीं तो टूट जाएगा। तो काफ़ी दूर तक एक से डेढ़ इंच तक लंबा हम इसको इस तरफ से फंसा के सिल लेंगे। तो मैंने इसको फंसा लिया है। अगर आपके पास कोई है तो उसके हाथ में इस तरह से पकड़ाई से चोटी बनाते हैं ना सिंपल, इस तरह से इसकी चोटी बना लेना है। अगर आप अकेले हो तो किसी फुटी या किसी भी चीज़ में इसको बांध के उसे भी आप कर सकते हैं, किसी चीज़ में फंसा के, या तो आप पैरों में भी इसको फंसा के कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई है तो ये ज़्यादा इजी होगा। तो उसको इस तरह से पकड़ा दीजिए और इसकी इस तरह से चोटी बना लीजिए। चोटी बनाना बहुत ही आसान होता है। देख सकते हैं कि जैसे हम बालों की चोटी बनाते हैं बस उसी तरह से इसको बनाना है। तो बस थोड़ा सा दिक्कत होता है, फिर इस तरह से हम इसको बना लेंगे। जब दूसरा स्ट्रिप इसमें ऐड करना रहे तो किस तरह से करना है, बस एक पकड़ना है इसमें इस तरह से और उसको भी इस तरह से फोल्ड कर लेना है इसमें। जैसे शुरू में हमने फोल्ड करके बताया था ना, ठीक उसी तरह से इसमें भी फोल्ड करना है और उसी तरह से टाइटली इसको सुई धागे से अच्छी तरह से कस के बना लेना है। तो हम इसको सुई धागे से एक से डेढ़ इंच तक लंबा तक इसको हम सिलेंगे ताकि ये निकले नहीं। तो इसी तरह से हम तीनों में स्ट्रिप को अच्छी तरह से जोड़ेंगे। आप चाहे तो अगर आपसे हो सके तो इसी में आप इसकी चोटी बनाते जाइए इसको भी लगा के। तो वैसे रहता है कि ये निकलने का और रहता है कि ये निकल जाएगा बीच से, तो अगर आप इस तरह से करेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा। तो इसी तरह से हम ना तीनों में स्ट्रिप में इसको लगा देते हैं। फिर से हम आपको दिखा दें कि इसको किस तरह से लेना है और कैसे इसको सिलना है। तो आप देख सकते हैं कि मैंने एक एक करके तीनों में अलग-अलग स्ट्रिप लगाया है और उसको अच्छी तरह से मैंने सिल लिया है तीनों को। बस करना क्या है कि अभी जितनी भी स्ट्रिप मैंने काटी थी सभी को बहुत ही अच्छी तरीके से चोटी उसकी बना लेनी है। तो देखिए अगर आप थोड़ा सा इसको बना लिए तो अकेले भी इस तरह से आप इसको ईज़िली बना सकते हैं हाथों में पकड़ के, या तो आप इसको किसी भी चीज़ में खूंटी हो या खिड़की हो कहीं भी, भी इसको हम बांध सकते हैं। तो देखिए हमारी साड़ी स्ट्रिप अच्छी तरह से चोटी फॉर्म में हो गई है। मैंने इसको चोटी की तरह एकदम से बना लिया है, दोनों कलर मेरे हो चुके हैं। तो चलिए इसको बताते हैं कि हम इसको किस तरह से बनाएंगे। तो पहले हम लेंगे दूसरा वाला कलर जो है वो, ताकि बीच में वो कलर है देखने में भी काफ़ी अच्छा लगे। तो शुरू में हमको इस तरह से इसको लेना है और और मैंने इंची टेप से मैं बता देती हूँ कि कितने लंबाई इसका कितना लेना है, तो मैंने सिक्स लिया है। इस तरह से इसको जैसे एग रहता है उस तरह उस आकार में हमको बनाना है, इसको गोल शेप पे नहीं बन, बनाना है। देखिए मैंने छः इंच का छः इंच पहले ले लिया है, तो उसी से हम इसकी सिलाई करेंगे। तो उसके लिए मैंने ये सुई धागा ले लिया है। आप चाहे तो मोटा वाला धागा यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास नॉर्मल धागा जो सिलाई का रहता है उसको तीन से चार लेयर में उसको लें, तो बस इसको क्या करना है कि इस तरह से छः इंच पे लगाना है और इस तरह से इसको सिलते जाना है। ज़्यादा टाइट नॉट नहीं लगाना है, थोड़ा सा लूज़ ही लगाना है, ज़्यादा लूज़ भी नहीं कि ये बाद में लूज़ हो जाए एकदम से। और छोटी छोटी इसमें सिलाई करनी है, अगर ज़्यादा बड़ी सिलाई कर देंगे आप तो सिलाई इसकी दिखने लगेगी, वैसे नहीं करना है, बहुत ही छोटी छोटी सिलाई करना है। तो हम पूरे में इस तरह से इसको सिल लेंगे पकड़ते हुए। तो अब आप करें कि आपके पास बड़ी वाली सुई रहे, छोटी वाली सुई रहे, छोटी वाली सुई रहेगी तो थोड़ी दिक्कत होगी, रखें कि बड़ी वाली सुई और मोटे वाले धागे का यूज़ ही आप करें। अगर नहीं है मोटा वाला धागा तो पतला वाला नॉर्मल जो धागा रहता है तो उसको तीन से चार लेयर में ही डाल के इसकी सिलाई करें ताकि ये खुले नहीं जल्दी। तो देखिए मैंने एक बार इसको इस तरह से सिलाई कर लिया है। तो बस करना क्या है कि इसको इस तरह से राउंड शेप में देते हुए हम इस पर हाथ रखेंगे और ये हाथ रख के करने पे ये बहुत ही ईजिली अच्छी तरीके से राउंड शेप में हो भी जाएगा। तो आप देख सकते हैं मैं किस तरह से इसका शेप दे रही हूँ। तो मैं चार से पाँच बार इस तरह से राउंड शेप शेप दे के एक साथ में ही इसमें हम सिलाई लगाएंगे ताकि जल्दी भी हो और मजबूत भी रहे। तो बस इस तरह से आप पहले इसका शेप दे शेप ले लें, फिर उसके बाद इसमें इसको अच्छी तरह से सिल दें। तो इस तरह से किया है मैंने। फिर इसको हम बहुत ही अच्छी तरह से कर लेंगे और इसको जितना बड़ा हो सके उतना बना इस तरह से हम इसमें सिलाई लगा लेंगे सभी में। इसी तरह से हम पूरे जो हमने चोटी बनाया है तो उसको हम इसी तरह से सभी को बनाते हुए सिलाई लगा लेंगे। तो आप देख सकते हैं मेरा ये इतना रेडी हो चुका है। तो बस थोड़ा सा इसका किनारा जो बचा है वो थोड़ा सा बचा है, जो लास्ट का किनारा रहेगा उसको बहुत ही अच्छी तरह से इसमें सिलना है ताकि ज़्यादा समझ में ना आए कि इसका लास्ट छोर कहाँ पे है। तो उसको भी हम रेडी कर लेंगे।
रेडी हो चुका था, बस थोड़ा सा बाकी था।
काफ़ी मेरा
देखिए अभी मैंने उसको भी बना के रेडी कर लिया है। तो मैंने इसका एंडिंग देखिए जहाँ पे किया है वो जनाई नहीं दे रहा है कि कहाँ पे है, और इसमें ज़्यादा टाइट इसको नहीं सिलना है, थोड़ा ही लूज मीडियम में सिलना है इसको, कि नहीं तो टाइट हो जाएगा तो वो कड़ा कड़ा सा रहेगा, अगर लूज रहेगा तो वो खुल सा जाएगा। तो इसको बहुत ही अच्छी तरह मैचिंग धागे से ही सिलना है। देखिए हमारे धागे जो मैंने सिले थे वो ज़्यादा दिखाई नहीं दे रहे हैं, तो आप भी कोशिश करें कि इसी तरह से सिले। अगर आपके पास मोटा वाला धागा हो तो उससे भी आप सिल सकते हैं। अगर पतला वाला रिंग है जो धागा तो उसको तीन चार बार उसको
उसको लेयर में करके ही सिलें। तो देखिए हमारा ये जो Doormat है अच्छी तरह से रेडी हो चुका। आप इसे बेड के पास या तो अपने गेट के पास रख सकते हैं। बहुत ही अच्छा सा Doormat है और ज़ीरो कॉस्ट में ये रेडी हो गया है। तो आपकी अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी है आपको तो हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर।